हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सब अच्छे होंगे। Welcome back to our channel sharp your basic. आज फिर से हम एक नया टॉपिक लाए हैं आपके लिए। तो आज हम एक्चुअली वही टॉपिक कंटिन्यू करेंगे जो हमने पिछली वीडियो में किया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पे विज़िट करके देख सकते हैं। और साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में, आज की वीडियो के बारे में। तो आज का जो वीडियो है वो हमारा रहेगा corporate internet banking के ऊपर, क्योंकि हमने इससे पहले जो वीडियो आपको दिया था वो था रिटेल internetbanking के ऊपर। तो आज हम बात करेंगे corporate internet banking के ऊपर। ये जो वीडियो रहेगी ये एक एजुकेशनल पर्पस से बनाई गई वीडियो रहेगी और इससे होप्स हो कि आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले तो वही सेम चीज़ है जैसे हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था कि स्टेट बैंक जो है वो world class internet banking service provide करता है अपने customer को, चाहे वो कॉरपोरेट customer हो। तो वो किस तरीके से करता है वो आप www.onlinesbi.sbi पे जाके आप देख सकते हैं, जैसे कि ये लिंक भी दिया गया है। तो उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि हम corporate internet banking जो उनके customer हैं उनको एक फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं जिसका नाम है CINB। ये फैसिलिटी भी प्रोवाइड की जाती है। तो इसमें क्या होता है कि आप अगर corporate internet banking use करते हैं SBI की, तो उसमें आपको कोई परेशानी नहीं आएगी, आप कहीं से भी बैठ के इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं आपको मैं बता देता हूँ। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इसमें है कन्वीनियंस banking. बहुत ही इजी banking हो जाती है, आप इजीली वे से banking ऑपरेट कर सकते हैं। आप कहीं पर भी बैठ के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि लिखा भी हुआ है कि आप अपने अकाउंट को ऑपरेट कर सकते हैं, चाहे आप घर पे हैं चाहे ऑफिस में हैं, कहीं से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सेकंड है मेकर। मेकर में आता है कि checker model to assure security and integrity in the transaction. जो ट्रांजैक्शंस होती हैं उनकी सिक्योरिटी के लिए है ये मेकर। जो आप अगर आप corporate internet banking use करते हैं तो उसमें अगर आप कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसकी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है ये मेकर। थर्ड है एनी टाइम banking, कभी भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और ये 24x7 basis होती है हमेशा, आप कभी भी किसी भी वक्त इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है सेव टाइम एंड कॉस्ट। ये टाइम भी सेव करता है। तो इसके बाद आपके पास आता है कि no need to go to branch for the routine transaction. अगर आप डेली यूज़ में कभी ट्रांजैक्शंस करते हैं तो आपको रोज़ बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। ये आपका टाइम भी सेव करता है और आपकी पैसे की भी बचत करता है। तो दूसरी चीज़ आती है प्रमोट ग्रीन banking. ये ग्रीन banking को भी कहीं ना कहीं प्रमोट करता है क्योंकि इसमें कोई पेपर वर्क की ज़रूरत नहीं होती। उसके बाद है इसमें आप बिल पे कर सकते हैं, टैक्स पे कर सकते हैं। अगर आपका कोई ड्यू है ऑनलाइन तो आप उसको भी पे कर सकते हैं। आप बिना लाइन में लगे ये सब चीज़ें कर सकते हैं ऑनलाइन बैठ के अपने घर से। उसके बाद हमारे पास है file upload facility. File upload facility से तो आप समझ गए होंगे कि फ़ाइल अपलोड कर सकते हैं किसी भी, अगर आपको कोई चीज़ चाहिए जैसे बल्क पेमेंट ऑफ सैलरी, तो अगर ऐसी कोई फैसिलिटी चाहिए तो उसके लिए, टैक्स के लिए, प्रीपेड के लिए, card top up, utility bills, इन सब चीज़ों के लिए आप फ़ाइल अपलोड कर सकते हैं ऑनलाइन बैठ के। ये भी फैसिलिटी आपको मिलती है। उसके बाद हमारे पास आता है transfer money to other bank. दूसरे बैंक के लिए भी इजी होता है। दूसरे बैंक को अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने SBI account से तो वो भी आप कर सकते हैं। सप्लायर पेमेंट के लिए भी इजी है। तो उसमें क्या होता है कि ऑनलाइन बैठ के आप पेमेंट सप्लायर को भेज सकते हैं। उसके बाद merchant payment by using merchant pre approved limit to different merchant like telecom. जैसे अलग अलग मर्चेंट्स हैं तो आप उनकी पेमेंट के रिगार्डिंग भी इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप उसमें प्री अप्रूव्ड लिमिट आपको मिल जाएगी, कितने तक का पैसा भेज सकते हैं। तो आप जैसे मर्चेंट्स होते हैं, जैसे टेलीकॉम रिलेटेड मर्चेंट्स हैं, या फिर आप कोई बिजली का जो बिल है उसके रिलेटेड हैं, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बिल जो आप पे करते हैं उसके ऊपर भी आप ये सब मर्चेंट पे में आ जाते हैं। तो इसको आप यूज़ करके मर्चेंट पे भी बहुत इजीली से एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है ASBA। ASBA एक फैसिलिटी है जो किस लिए होती है, to apply IPOS online. IPOS ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए ASBA का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद हमारे पास है MIS और रिवर्स फाइल। MIS भी आपको यहाँ पे मिलता है, तो ये भी आपको फैसिलिटी corporate internet banking में SBI provide करता है। इसके अलावा हमारे पास है State Bank collect. State Bank collect में है कि आप अलग अलग जो आपकी फ़ीस है, कलेक्शंस हैं, वो भी आप इसमें मेंटेन करके रख सकते हैं। इसके लिए भी आप corporate internet banking का यूज़ कर सकते हैं। उसके पास हमारे पास थोड़ा सा है कि की feature of corporate internet banking, जैसे आप देख सकते हैं एक ग्राफ के ज़रिए बताया गया है। तो सबसे पहले हमारे पास है government tax payment, merchant payment, इन सब चीज़ों के लिए भी हम corporate banking का यूज़ कर सकते हैं। सेकंड है EPF payment online. अगर EPF आपको भरना है या फिर आपको EPF के रिलेटेड कोई चाहिए आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो उसके रिलेटेड भी आप corporate internet banking use कर सकते हैं। थर्ड है हमारे पास प्रीपेड कार्ड, टॉपअप, इन सब चीज़ों के लिए भी आप इस चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं, corporate internet banking को एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास सप्लायर पेमेंट। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप किसी सप्लायर को भेजना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं यहाँ से। डायरेक्ट डेबिट, ये भी इसी में आता है। और उसके बाद हमारे पास है MIS reports generation. अगर आप MIS की कोई रिपोर्ट आपको चाहिए तो वो भी आपको ईज़िली प्रोवाइड हो जाती है। उसके बाद हमारे पास जो लास्ट आता है वो आता है e commerce State Bank collect. E commerce और जैसे इंटरनेट के थ्रू आप कोई स्टेट बैंक कलेक्ट करना चाहते हैं, मतलब कि स्टेट बैंक से कोई पैसा, जैसे कोई फ़ीस है और या फिर कोई कलेक्शन है, वो भी उसके लिए भी आप corporate internet banking का यूज़ कर सकते हैं जो आपको SBI provide करता है। तो ये था आज का वीडियो। होप्स हो कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और अगर आपको ये वीडियो समझ में नहीं आया तो आप प्लीज़ हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं ताकि आपको ये वीडियो समझ में आए कि हम किसके बारे में बात किए हैं। और इसके आगे हम आने वाली वीडियो में बात करेंगे। तो अब हम आपसे विदा लेते हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you very much.